हनवी हेलो फ्रेंड्स आज कि हमारे चेवरह में तब पर्पेंडिकलर फमें दे इसे कि आप डियाग्राम में नेख सकते हैं I became circle बनाए हूँ और ये इसका सेंटर है O मैने कोड्र क्वरण बनाई A और B मैने कोड्र के दिया A को A से जो जाइन कर लिया और B को भी और फिर O से AB पर एक perpendicular डाल दिया और मैंने इस point को नाम ले दिया C तो OC क्या है उसी है perpendicular to AB यह हमें given है कुछ ने पूछा क्या है कि जो AC है वो CB के equal होना चाहिए मैंना हमें theorem में proof क्या करना है हमें theorem में proof करना है कि जो यह cord है वो bisect करती है जो हमने perpendicular डाली है वो cord को bisect करती है bisect करने का मतला हुआ कि जो AC है वो CB के equal होगा तो हमें proof करना है कि AC CB के equal है given that OC is perpendicular to AB and AB is the cord of a circle with center O ठीक है तो अगर हम यह triangle proof कर दें कि जो triangle OAC है और जो triangle OBC है तो हम बोल सके हैं कि उनकी पूरी side और पूरे angle भी equal है तो AC भी AB के equal है ठीक है AC AB के equal है यह भी proof हो जाएगा तो देखिए जो पहली side है वो क्या होगी OC OC दोनों triangle में common है तो OC हम लेकी सकते हैं और जो OA है वो OB के equal होगी क्यों क्योंकि हमने मानले कि circle की radius अगर R है तो OB भी R होगी और OA भी R होगी क्यों क्योंकि दोनों इसकी यह radius है और यह हमें given है कि जो OC A is equal to angle OCB is equal to 90 degree तो यह तीन condition दे रखी है तो इन तीन condition से हमें प्रूफ करना है कि हमें इन तीन condition से दोनों triangle congruent प्रूफ करना है तो हमार जिमाग में कौन सी property आएगी हमार जिमाग में आनी चाहिए RHS right angle hypotenuse side property क्योंकि एक हमें right angle मिल गया एक hypotenuse मिल गई और एक side मिल गई ठीक है तो फिर RHS से यह proof हो चुका है कि दोनों triangle क्या है congruent है दोनों triangle congruent है तो फिर हम यह भी कह सकते हैं कि जो AC है वो CB के equal है और यहीं हमें question में proof करना था I hope आपको यह चोरम समझ में आगे होगी अगली lecture में हम इसी चोरम का just reverse चोरम प्रूफ करेंगे Thanks